Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं hyderabadi arvi और mutton का खट्टा शेरवे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप ये कितना मज़ेदार बना है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कुकर में तेल डाल दिया है हाफ कप और इसमें ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ की प्याज और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है। देखिए प्याज का कलर अच्छे से चेंज हो गया है। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून Ginger garlic paste और इसको भी अच्छे से भूनेंगे और नमक टेस्ट के हिसाब से और हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और टू टीस्पून हम इसमें डालेंगे Red chili powder. कभी भी मैं शेरवे में प्याज भून कर डालती हूँ, इससे शेरवा बहुत ही अच्छा बनता है। पुराने वक्तों का शेरवा ऐसे ही बना जाता था, कुकर में सब चीज़ डाल के ऐड नहीं किया जाता, बल्कि इस तरह से बनाया जाता है। प्याज ना जले इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है इसमें और इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून Dhaniya powder. Dhaniya powder ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसमें हड्डियों वाला mutton ऐड कर रही हूँ क्योंकि जो शेरवा होता है वो हड्डियों का शेरवा बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसीलिए मैं 500 ग्राम ये mutton है और हड्डियों वाला है, इसको हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए अब हड्डियों का कलर भी चेंज हो गया, मतलब गोश्त का कलर चेंज हो गया। तो मैं इसमें 300 ग्राम टमाटर ऐड कर रही हूँ पके हुए लाल लाल, और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि गोश्त और प्याज अच्छे से भुन गए हैं। इसी वक्त में मैंने टमाटर डाले हैं, पहले नहीं डालना है वरना टमाटरों की कच्ची बू आती है। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जितना आपके कुकर में लगे और अब हम इसको चार से पाँच विजिल होने तक प्रेशर कुक कर लेंगे mutton को। अब देखिए प्रेशर कुक हो गया है mutton अच्छे से। अब इसको हाई फ्लेम पर हमें प्याज को और गोश्त को भून लेना है। इतना भूनना है कि इसमें से ऑयल रिलीज़ हो जाए और जो ये प्याज है टमाटर है वो अच्छे से भून के मशी होके एक अच्छा सा हमारा शेरवे का मसाला तैयार हो जाए। तो थोड़ा सा वक्त लगेगा इसमें, लेकिन इस तरह से जो हम प्याज और टमाटर को गोश्त को भून के बनाते हैं तो शेरवा बहुत ही मज़े का बनता है। अब आप देख सकते हैं शेरवे का कलर ही चेंज हो गया है और इसमें ऑयल रिलीज़ हो गया है। तो अब हम इसमें 250 ग्राम arvi ऐड कर रहे हैं। arvi को मैंने छील लिया है और छील के दो टुकड़े कर दिए हैं। अब हम इसको प्रेशर कुक करेंगे बस दो विजिल के दो विजिल के लिए। अब देखिए दो विजिल के बाद मैंने प्रेशर रिलीज़ होने का वेट किया था। अब देखिए ऑयल भी रिलीज़ हो गया है और arvi गल गई है। इसके ये शेरवा बनाने के दो तरीक़े हैं। इंशाल्लाह कभी मैं आपसे और एक तरीक़ा भी शेयर करूंगी जिसमें arvi को पहले से गला के ऐड किया जाता है, लेकिन आज इस तरह से बना रही हूँ मैं। देखिए अब arvi भी अच्छे से गल गई है और ऑयल भी आप देख सकते हैं अपने आप ही रिलीज़ हो गया है क्योंकि हमने हड्डियों वाला गोश्त यूज़ किया है, इससे ऑयल इतना अच्छा आता है शेरवे में। अब देखिए शेरवे में मैं handful tamarind juice add करूँगी क्योंकि ये खालिस hyderabadi khatta sherva है तो इसमें imli का खट्टा डलता है। अब मैंने खट्टा डालने के अंदर पानी भी ऐड कर दिया है और पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लिया है और पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे तीन हरी मिर्ची और कटी हुई कोतमीर। देख सकते हैं आप कितना मज़ेदार हमारा ये शेरवा बना है और ये है इसका फाइनल लुक। ये शेरवा खा के आपको I am sure कि आपको अपने अम्मी के हाथ की या नानी के हाथ के शेरवे की रेसिपी याद आ जाएगी। तो टेस्टी शेरवे की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको खट्टे शेरवे की रेसिपी पसंद आएगी और फॉलो कीजिए मेरे पेज Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए, क्योंकि ये बहुत दूसरे लोग भी देखते हैं तो उनको नहीं मालूम है कि खट्टा भी इसमें डलता है। और इसको चावलों के साथ में या रोटी के साथ में आप सर्व कर सकते हैं ये खट्टे शेरवे को।